हेलो साथियों, आपका स्वागत है आज के नए लेक्चर में। साथियों, हम लोग क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। यहाँ पर डेली बेसिस पे आप लोगों को वीडियो दी जा रही है। ये solid state जो कि आपकी chemistry का फर्स्ट चैप्टर है, उसका लेक्चर आपको दिया जा रहा है। ये solid state यानी ठोस अवस्था का, ठोस अवस्था का लेक्चर नंबर आपका है फोर। इससे पहले तीन लेक्चर हो चुके हैं, आप तीनों लेक्चर को देख लीजिएगा, वहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग वे से आपको समझाया गया है, आपको समझने में बहुत हेल्प होगा। आज के लेक्चर में हम लोग लेक्चर नंबर फोर में हम लोग क्या पढ़ेंगे, हम लेक्चर लो, लेक्चर नंबर फोर में हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहले fcc, bcc और scc में परमाणुओं की संख्या। देखिए साथियों, परमाणुओं की संख्या निकालने में सबको डाउट रहती है। बिल्कुल आज के लेक्चर के बाद आप लोगों की डाउट खत्म हो जाएगी, आपको अच्छे तरह से समझ में आएगा। इसके लिए आपको पेन पेपर लेकर अपने कंसंट्रेशन के साथ इस लेक्चर को लास्ट तक देखना है। उसके बाद हम आपको दो तीन न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चंस कराएंगे इसी में, जो कि इसी के बेस पर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और पूछे भी गए हैं। यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में भर भर के पूछे जाते हैं, कई बार कई क्वेश्चन पूछे गए हैं, सभी आपको आज के लेक्चर में बताया जाएगा। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहली चीज़ हम लोग जानेंगे कि एकक कोशिका में परमाणुओं की संख्या ज्ञात करना, किस प्रकार से एकक कोशिका में परमाणुओं की संख्या ज्ञात की जाती है, इसे देखेंगे। देखिए, यदि एकक कोशिका के घन के कोने पर परमाणु उपस्थित हों तो उसका एक बटे आठ लिया जाता है। जैसे मान लेते हैं ये कोई एकक कोशिका है, यह आपका एक एकक कोशिका है, तो इसके अगर कोने पर उपस्थित परमाणु होंगे यहाँ पर, तो उसका कितना एक बटे आठ लिया जाएगा, एक बटे आठवां भाग लिया जाएगा। अगर घन के कोने पर, अगर क्वेश्चन में कह दे आपको कि घन के कोने पर उपस्थित हैं परमाणु या अवयवी कण, तो उसमें परमाणु की संख्या ज्ञात करना है, तो उसको में एक बटे आठ से गुणा कर देंगे। अगर आपसे क्वेश्चन में कह दे कि आठ कण आठों कोने पर उपस्थित हैं, तो उसमें परमाणु की संख्या कितना होगा, एक होगा, क्योंकि आठ में आठ का मल्टीप्लाई कर देते हैं। यह क्यों करते हैं इसके बारे में अभी हम लोग देखेंगे इस फिगर के माध्यम से। देखिए, उसके बाद उससे पहले हम कुछ और देख लेते हैं। अगर एकक कोशिका के फलक पर स्थित परमाणु हो तो उसमें किसका कितना का गुणा करते हैं, एक बटे दो का करते हैं। अगर क्वेश्चन में आपसे कह दे कि अवयवी कण एकक कोशिका के फलक पर है, क्वेश्चन किस प्रकार से पूछते हैं, क्वेश्चन को भी करके दिखाएंगे आपको। अगर कह दे क्वेश्चन की फलक पर है, ऊपरी फलक पे है, निचली फलक पे है या बीच वाले फलक पे, किसी भी फलक पे आपसे कह दे कि क्वेश्चन में कि अवयवी कण एकक कोशिका के फलक पर है, तो उसे कण निकालने के लिए, परमाणु की संख्या निकालने के लिए एक बटे दो से गुणा करते हैं। क्यों करते हैं इसे अभी हम आगे चल के समझेंगे।
अगर आपके क्वेश्चन में पूछ दे, कह दे कि अवयवी कण ये एकक कोष्टिका के केंद्र पर है, कहाँ पर है, केंद्र पर, तो उसमें कितना का आप मल्टीप्लाई करेंगे, एक का करेंगे। जैसे केंद्र पर अगर अवयवी कण पूछ लिए तो वहाँ पर एक का मल्टीप्लाई करते हैं। अगर भुजाओं के किनारों पर कर दे तो उसमें एक बटे चार का मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे मान लीजिए ये कोई आपका घन है, इस घन में किसी भुजा की, यहाँ पर इस भुजा के किनारे पर है, तो उसमें उस भुजा के किनारे पर उपस्थित परमाणुओं की संख्या ज्ञात करने के लिए अणुओं की संख्या में जितना भी अणु उसके या अवयवी तत्व तो उसके भुजा या किनारों की कोने पर होंगे, सॉरी कोने पर नहीं, किनारों पर होंगे, उसमें एक बटे चार का मल्टीप्लाई कर देंगे। तो बिल्कुल ये आपको, ये चारों सेंटेंस आपको समझ में आया होगा। क्या, यदि घन के कोने पर परमाणु हो तो उसमें एक बटे दो का मल्टीप्लाई करते हैं, यदि एकक कोष्टिका के फलक पर हो तो एक बटे, सॉरी घन के कोने पर हो तो उसमें एक बटे आठ का करते हैं, अगर घन के फलक पर हैं तो उसमें एक बटे दो का करते हैं, अगर केंद्र पर स्थित परमाणु हो तो उसमें एक का करते हैं, भुजाओं के किनारों पर स्थित हैं तो उसमें एक बटे चार का करते हैं। बिल्कुल ये आपको समझ में आया होगा। अब क्यों करते हैं, इसके साइड में चलते हैं और फिर एस सी सी के लिए आपके परमाणुओं की संख्या कितना होगा उसे देखते हैं। देखिए यहाँ पर आपका क्या है, एकक कोष्टिका में अवयवी कणों की संख्या। देखिए इस यह पीडीएफ भी आपको दे दिया जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, जिससे आपको पढ़ने में काफ़ी हेल्प होगा। बिल्कुल आप डेली बेसिस पे लेक्चर ले सकते हैं। अभी तक आपको समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के बीच में वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हैं। बिल्कुल चलिए अब पढ़ते हैं एकक कोष्टिका में उपस्थित अवयवी कणों की संख्या। देखिए अगर एकक कोष्टिका में उपस्थित अवयवी कणों की संख्या में हम सबसे पहले एस सी सी को लेते हैं, क्या, सिंपल क्यूबिक क्रिस्टल, या फिर हम कहते हैं इसे आद्य घनी कोष्टिका। क्या कहते हैं, आद्य घनी कोष्टिका, या फिर इसे कहते हैं सरल एकक कोष्टिका। क्या कहते हैं, सरल एकक कोष्टिका। ठीक है, इसके बारे में हम आपको पिछले वीडियो में बता चुके थे कि सरल एकक कोष्टिका क्या होता है। सरल एकक कोष्टिका में अवयवी कण घन के कोने पर उपस्थित होते हैं। कहाँ पे उपस्थित होते हैं, घन के कोने पर। मान लेते हैं ये कोई घन है आपका, तो सरल एकक कोष्टिका में अवयवी कण कहाँ पर उपस्थित होते हैं साथियों, घन के कोने पर उपस्थित होते हैं। पिछले लेक्चर में हम लोग इसके विषय में डिस्कस किए थे। यहाँ पर स्थित होंगे, यहाँ पर स्थित होंगे, यहाँ पर स्थित होंगे, यहाँ पर होंगे, यहाँ पर होंगे, यहाँ पर होंगे, जितने भी कोने हैं कोने पर होंगे। तो पूरे कितने होंगे यहाँ पे कण, पूरे आठ कण हो गए। ठीक है, जो कि घन के कोने पर स्थित है, किसमें, एस सी सी में।
एस सी सी यानी सिंपल क्यूबिक क्रिस्टल, आप याद रखिएगा, सरल घनी कोष्टिका, ठीक है। सरल घनी कोष्टिका में जो परमाणु होते हैं घन के कोने पर उपस्थित होते हैं। तो अगर आपसे पूछ दे कि बताइए हमको सरल घनी कोष्टिका में कणों की संख्या कितनी होती है, आपको लेक्चर की स्टार्टिंग बताया, अगर घन के कोने पर उपस्थित परमाणु होते हैं तो उसमें परमाणुओं की संख्या ज्ञात करने के लिए क्या करते हैं, एक बटे आठ का मल्टीप्लाई कर देते हैं, कणों की संख्या में एक बटे आठ का। तो इसमें कितने कण हैं, आठ कण हैं, इसमें मल्टीप्लाई कितने करेंगे, एक बटे आठ का, तो पूरा वैल्यू कितना आएगा, एक। यानी सिंपल क्यूबिक क्रिस्टल में परमाणुओं की संख्या कितना होती है, एक होती है। तो बिल्कुल आपको ये समझ में आया होगा, सिंपल क्यूबिक क्रिस्टल में परमाणुओं की संख्या एक होती है। देखिए ये सिंपल क्यूबिक क्रिस्टल का फिगर है, इसमें परमाणुओं की संख्या कितनी होगी, एट होगी। अब यह आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि यहाँ पर अगर कोई सिंपल क्यूबिक क्रिस्टल में कोने पर स्थित परमाणु तो उसमें एक बटे आठ का मल्टीप्लाई क्यों करते हैं। बिल्कुल आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा है कि नहीं, अगर आ रहा है तो उसका जवाब अब हम बताने चल रहे हैं आपको। देखिए आप ये फिगर समझिए, इस फिगर में पूरे कितने घन हैं आप गिन लीजिएगा, आठ घन हैं, ठीक है। कितने हैं, एक देखिए एक तो आपका ये हो गया, एक मिनट थोड़ा पतला कर लें, चलिए ठीक है। देखिए एक ये हो गया, दो तीन चार, चार ये हो गया, इसी तरह चार नीचे, आठ घन है। तो यहाँ पर देखिए एक कोने पर परमाणु उपस्थित है, तो यह परमाणु या सॉरी यह अवयवी कण आठों घन में समान रूप से वितरित है। इसलिए अगर घन के कोने पर उपस्थित परमाणु होते हैं तो उसमें एक बटे आठ का मल्टीप्लाई किया जाता है। साथ ही अगर आपको याद नहीं हो रहा है तो आप याद कर सकते हैं, रट सकते हैं कि कोने पर होंगे तो एक बटे आठ का मल्टीप्लाई करेंगे। कैसे? कोने पर होंगे तो एक बटे आठ का मल्टीप्लाई करेंगे। इससे आधार पर सरल घनी कोष्टिका में एक परमाणु होते हैं। किस प्रकार से होते हैं आपको हमने निकाल कर बताया। अब चलते हैं फलक केंद्रित कोष्टिका में। नहीं, फलक केंद्रित कोष्टिका नहीं, सेकेंड है आपका bcc. bcc मतलब काय केंद्रित कोष्टिका। काय केंद्रित कोष्टिका में परमाणुओं की संख्या किस प्रकार से ज्ञात करेंगे, देखिए ध्यानपूर्वक। आपको पिछले लेक्चर में हम बताए थे कि काय केंद्रित कोष्टिका कौन होती है, जिसमें परमाणु कहाँ कहाँ स्थित होते हैं। घन के काय केंद्रित कोष्टिका में परमाणु घन के कोने पर उपस्थित होते हैं, साथ साथ में कोने पर उपस्थित होने के साथ साथ में कहाँ पर होते हैं, घन के केंद्र पर भी एक परमाणु उपस्थित होता है। कहाँ पर? केंद्र पर। काय केंद्रित कोष्टिका में परमाणु घन के कोने के साथ साथ केंद्र पर भी एक परमाणु उपस्थित होते हैं। अगर पूछ दिया जाए कि काय केंद्रित कोष्टिका में परमाणुओं की संख्या क्या होगी या कणों की संख्या क्या होगी, तो किस प्रकार से निकालेंगे। देखिए इसमें आठ कण आपके कहाँ पर होते हैं, घन के कोने पर होते हैं। कोने पर परमाणु उपस्थित होते हैं तो उसमें एक बटे आठ का मल्टीप्लाई किया जाता है, इसलिए एक हो जाएगा कोने की वजह से परमाणु की संख्या। और एक परमाणु आपके केंद्र पर है तो वह आपका एक और केंद्र वाला प्लस ये जो आपका हुआ है दोनों जुड़ जाएगा, दो हो जाएगा। तो पूरे परमाणुओं की संख्या कितनी होती है? दो होती है। किसमें? सिंपल सॉरी काय केंद्रित एकक कोष्टिका में। याद रखिएगा, काय केंद्रित एकक कोष्टिका में दो परमाणु, एक परमाणु होते हैं आपके सिंपल क्यूबिक क्रिस्टल में, यानी सरल एकक कोष्टिका में, ठीक है। एक परमाणु सरल एकक कोष्टिका में, काय केंद्रित एकक कोष्टिका में दो परमाणु होते हैं। तीसरे नंबर पे जान लेते हैं कि फलक केंद्रित एकक कोष्टिका में क्या स्थिति होता है। देखिए, फलक केंद्रित एकक कोष्टिका में परमाणु होते कहाँ कहाँ पे हैं, ये जान लेते हैं। देखिए, फलक केंद्रित एकक कोष्टिका में जो परमाणु होते हैं यह आपके घन के कोने के साथ साथ फलक पर भी उपस्थित होते हैं। कहाँ कहाँ होते हैं? घन के कोने पर, कोने के साथ साथ फलक पर भी उपस्थित होते हैं ये परमाणु। देखिए, मान लीजिए यह अवयवी कण है आपके घन के कोने पर, ठीक है, और यही परमाणु आपके घन के कहाँ कहाँ पे, फलक पर, ये पीछे वाले फलक पर, ये आगे वाले फलक पर, ये वाले पे, ये वाले पे, इस तरह से छह फलक पर और आठ आपके कोने पर हैं। अगर परमाणु फलक पर होते हैं तो उन परमाणुओं की अवयवी कणों की संख्या ज्ञात करने के लिए किससे मल्टीप्लाई करते हैं साथियों? एक बटे दो से करते हैं, ठीक है। क्यों करते हैं अभी आप आपको बताएंगे, पहले करते हैं किससे हैं ये जान लीजिए। एक बटे दो से करते हैं अगर परमाणु फलक पर उपस्थित होते हैं तो। तो यहाँ पर भी परमाणु फलक पर उपस्थित हैं, इसमें मल्टीप्लाई किससे करेंगे? एक बटे दो से करेंगे फलक वाले के लिए। तो कितने फलक पर हैं आपके? छह फलक पर हैं। फलक पर परमाणुओं की संख्या, एक मिनट, फलक पर, फलक पर कणों की संख्या कितनी है? छः है। अगर फलक पर कण उपस्थित होते हैं तो उसे परमाणु की संख्या ज्ञात करने के लिए एक बटे दो से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तीन हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया तीन तो आपका फलक पर उपस्थित परमाणु संख्या हो गया। और ये आठ जो कोने पर उपस्थित है इससे कितना आता है? एक आता है। क्यों एक आता है? क्योंकि आठ कोने पर स्थित है, अगर कोने पर उपस्थित होते हैं तो इसमें एक बटे आठ का मल्टीप्लाई करते हैं, ये दोनों कट जाता है, एक आता है। तो पूरे परमाणु संख्या कितनी हो गई? चार हो गई। कैसे? तीन तो आपका फलक वाले का, एक आपका कोने वाले का। इस तरह से फलक पर उपस्थित परमाणुओं की संख्या कितनी हो जाती है? चार हो जाती है। आपको समझ में आया होगा। देखिए यहाँ पर एक आपको यहाँ पर फिगर है, आप लास्ट में आपको देखने के लिए आपको एक बार में पूरा का पूरा याद हो जाने वाला। जैसे सरल घनी एकक कोष्टिका में कोने पर उपस्थित परमाणु संख्या आठ होती है और केन और आठ के लिए अगर कोने पर उपस्थित परमाणु उसमें एक बटे आठ का गुणा किया जाता है तो एक हो जाएगा। इसमें घन के केंद्र पर नहीं होता है, फलक पर नहीं होता, इसलिए जीरो कर देंगे।
काय केंद्रित एकक कोष्ठिका की बात करें या अंत केंद्रित, इसमें क्या होता है कि आठ आपके कोने पर होते हैं प्लस में एक केंद्र पर होते हैं। केंद्र के लिए आपको एक ही का मल्टीप्लाई करेंगे तो इस तरह से दो आ जाएगा। फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका की बात करें, इसमें आठ आपके फलक पर होते हैं, आठ आपके कोने पर होते हैं और आपके छः फलक पर होते हैं। फलक वालों का एक बटे दो से मल्टीप्लाई करके लिया जाता है, इसलिए पूरी की पूरी संख्या कितनी हो जाएगी, फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका में चार हो जाएगी। बिल्कुल। अब आपको अंत के अंत्य केंद्रित एकक कोष्ठिका की बात करें तो इसमें क्या होते हैं, आपके परमाणु कोने के साथ साथ आमने सामने समांतर वाले फलक पर भी उपस्थित होते हैं। देखिए कोने पर इस तरह से परमाणु होते हैं, इसके साथ साथ अगर बात करें तो समांतर जो फलक होता है आमने सामने का, ये आमने और पीछे वाला, इन पर भी आपके परमाणु होंगे, ठीक है। तो इसे क्या करेंगे, आठ मल्टीप्लाई बाई एक बटे आठ इज इक्वल टू वन, आपके कोने वाले का वन हो जाएगा और जो फलक पर उपस्थित हो ऊपर और नीचे वाला या आमने सामने वाले, तो उसमें दो परमाणु होते हैं। फलक वाले के लिए एक बटे दो से मल्टीप्लाई किया जाता है, तो एक बटे दो से मल्टीप्लाई करने के बाद एक आ जाएगा। तो अंत्य केंद्रित घनी कोष्ठिका में परमाणु संख्या दो हो जाएगा। अब हम लोग चलते हैं आपके Numericals क्वेश्चन की तरफ, क्योंकि यहाँ से Numericals क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके सामने हैं आपके बोर्ड एग्जाम की, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है क्या कि फलक केंद्रित घनी जालक की एकक कोष्ठिका में उपस्थित परमाणुओं की संख्या क्या ज्ञात कीजिए। तो फलक केंद्रित एकक जालक के एकक कोष्ठिका के फलक पर उपस्थित परमाणुओं की संख्या ज्ञात कर दी जा चुकी है। आपको पिछले पहले ही बता दिया गया कि चार परमाणु होते हैं। किस प्रकार से, इसमें आठ परमाणु फलक कोने पर उपस्थित होते हैं और दो आपके जो है जितने फलक होते हैं उस पर छः उपस्थित होते हैं। तो फलक वालों के लिए एक बटे दो से मल्टीप्लाई कराया जाता है और कोने वाले के लिए एक बटे आठ से, तो फाइनली आंसर आ जाता है एक और तीन, ठीक है, चार। बात करें दूसरा में कि N A C L crystal जो है उसके फलक केंद्रित एक कोष्ठिका है यानी fcc है। एकक कोष्ठिका के cl माइनस आयनों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए एन ए सी एल में जो फलक एकक कोष्ठिका है तो cl माइनस आयन एकक कोष्ठिका के आयनों की संख्या, तो फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका जो है क्या है, एन ए सी एल, ठीक है। तो इसमें जो cl माइनस आयन है वो आपके फलक पर उपस्थित हैं। तो देख लेते हैं कितने फलक होंगे। देखिए क्वेश्चन एक बार और पढ़ते हैं तो और अच्छा क्लियर हो जाएगा। एन ए सी एल क्रिस्टल जो है उसके ये उसमें क्या है, फलक केंद्रित है, fcc है।
एकक कोष्टिका में Cl माइनस आयनों की संख्या ज्ञात करनी है। fcc में क्या होते हैं, परमाणु कहाँ कहाँ पर उपस्थित होते हैं, आपको पिछले लेक्चर में बताया था, इस लेक्चर में भी एक बार बता चुका हूँ। घन के कोने के साथ साथ आपके परमाणु घन के फलक पर भी उपस्थित होते हैं। घन के कोने के साथ साथ परमाणु फलक पर भी उपस्थित होते हैं। देखिए आगे वाले फलक, पीछे वाले फलक, इस फलक पर, इस फलक पर, नीचे वाले फलक पर और यहाँ वाले फलक पर, कुल मिला के छह परमाणु आपके फलक पर उपस्थित होते हैं। कितने? इसमें छह परमाणु आपके फलक पर होते हैं और आठ परमाणु आपके कोने पर होते हैं Cl का, ठीक है। और इसमें क्या होगा, फलक वाले के लिए एक बटे दो का गुणा किया जाता है, कोने वालों के लिए एक बटे आठ का गुणा किया जाता है। इस प्रकार से सॉल्व करोगे तो चार परमाणु आएंगे जो कि आपके Cl माइनस के होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम को तो छोड़िए, आपके कंपटीशन एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। क्वेश्चन को पढ़ेंगे बहुत ही ध्यानपूर्वक। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या है, एक घनी संरचना वाले यौगिक ए और बी है। ए और बी एक घनी संरचना वाले यौगिक हैं। इसमें ए आपके घन के कोने पर, बी आपके फलक के केंद्र पर उपस्थित हो, यौगिक का सूत्र ज्ञात कीजिए। ऐसे क्वेश्चन में काफ़ी लोगों को डाउट होता है, लेकिन आज के बाद आपको डाउट नहीं होगा। क्वेश्चन को पढ़िए ध्यानपूर्वक, इसमें क्या कह क्या रहा है, है आपसे, आपसे कह क्या रहा है ये ध्यानपूर्वक समझिए। इसमें आपसे कह रहा है कि एक घनी एक कोशिका है जिसमें यौगिक ए आपका और बी दो तत्व हैं। ए आपका घन के कोने पर स्थित है, बी आपके फलक पर स्थित है, फलक के केंद्र पर स्थित है। तो यौगिक का सूत्र याद कीजिए, बहुत ईजी है। आपको क्या करना है, एक घन बनाना है। इस घन में आप समझिएगा, इसमें जो ए है आपका कहाँ पे है, आपके घन के कोने पर स्थित है। कहाँ पे? घन के कोने पर स्थित है। ए आपका घन के कोने पर स्थित है और ए को हम डिफरेंस कलर से यहाँ पर दर्शाए हैं। मान लीजिए ए आपका रेड कलर से है तो ये आपका ये हो गया, यहाँ पर ये हो गया, यहाँ पर ये हो गया, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। तो इस फलक केंद्रित एक कोष्टिका में है जिसमें ए आपके घन के कोने पर है और बी आपके फलक के केंद्र पर है। बी आपका कहाँ पे है, फलक के केंद्र पर। तो चलिए फलक के केंद्र पर हम इसे लिख लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये आपका फलक का केंद्र है, दो तीन चार पाँच और एक आगे वाले छः, छः फलक के केंद्र हैं। बात करें ए की, तो ए की, ए की संख्या कितना है, ए की संख्या कितना है आप कैसे पता करेंगे, कैसे लिखेंगे ए की संख्या कितना है।
देखिए इस प्रकार से लिखेंगे। देखिए ए है, ए गुणे ए की पूरी की पूरी संख्या कितनी है, एट है। क्यों? क्योंकि एट कोने होते हैं घन में और ए कहाँ पर है, कोनों पर है। अगर कोनों पर उपस्थित परमाणु होते हैं तो लेक्चर की स्टार्टिंग बताया उसमें एक बटे आठ का गुणा करते हैं, तो आप बिल्कुल कर दीजिएगा। बात करें बी वाले का, तो बी आपके फलक के केंद्र पे है, तो कितने फलक हैं आपके, छः फलक हैं, तो छः हो गया। आपको पता है कि बी अगर कोई चीज़ फलक के केंद्र पर उपस्थित होगा तो उसमें कितने से गुणा किया जाता है, एक बटे दो से किया जाता है, तो यहाँ पर भी एक बटे दो से करेंगे तो पूरे ए की संख्या कितनी होगी, एक हो गया, बी की संख्या कितनी होगी, तीन हो गया, तो फार्मूला क्या बनेगा, ए बी थ्री, ये फार्मूला बनेगा। तो बिल्कुल आपको क्वेश्चन नंबर थ्री समझ में आया कि नहीं? अगर समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच में शेयर करिए। अगर आप लोग शेयर करेंगे तो पूरी की पूरी सिलेबस यहाँ पर इसी तरीके से आपको बताया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार है। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने है, इसमें तीन परमाणु आ गया है, ए बी और सी। आपका ए जो है कहाँ पर स्थित है? आपका ए जो है वह आपका एक कोनों पर है, ठीक है। बी आपका कहाँ पर है भाई? बी घन के केंद्र पर है और सी आपका फलक पर है। तो फार्मूला याद करना है। आपको मालूम होगा घन के कोने आठ होते हैं तो इसलिए ए की परमाणु संख्या आठ होगी और कोनों के लिए एक बटे आठ का मल्टीप्लाई किया जाता है इसलिए एक हो जाएगा। बात करें केंद्र के लिए तो केंद्र का आपका एक होता है संख्या और इसके लिए भी एक ही का मल्टीप्लाई होता है केंद्र के लिए, क्योंकि एक रूम में एक ही केंद्र होगा ना, इसलिए इसकी संख्या भी एक हो जाएगी। सी बी की। सी की बात करें तो आपका सी आपका एक फलक है, सी पे केंद्र सी पर आपका जो परमाणु संख्या छः होता है, फलकों की संख्या छः परमाणु होगा और यहाँ पर एक बटे दो का मल्टीप्लाई किया जाएगा, जो कि एक बटे दो का मल्टीप्लाई क्यों करोगे, क्योंकि फलक पर उपस्थित परमाणु के लिए एक बटे दो का मल्टीप्लाई किया जाता है, यहाँ पे तीन हो जाएगा। तो इस प्रकार से सूत्र क्या बनेगा, ए के आगे एक हो जाएगा, बी के आगे एक हो जाएगा, सी के आगे थ्री हो जाएगा, ए बी सी थ्री, ये आपका फार्मूला बनेगा क्वेश्चन नंबर चार का। तो बिल्कुल आज के लेक्चर में जो कुछ भी आपको सिखाया गया है, मैं उम्मीद करता हूं कि आज के लेक्चर आपके लिए बहुत बेनिफिट होगा। आपको जो भी बताया गया आपको समझ में आया होगा। डेली बेसिस पर हमारे यहाँ आपकी लेक्चर चलती है, कितने बजे चलती है तो अभी तो हम मॉर्निंग में आपको देने की कोशिश कर रहे हैं दस बजे, लेकिन आपके हिसाब से अगर कोई अच्छा टाइम हो तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कल के।